Good morning students, let us start our new topic which is P block elements. Last video lecture में आप जो है यूनिट सिक्स तक स्टडी कर चुके हो general principles and process of isolation of elements. इस वीडियो लेक्चर में हम जो है आपकी नई unit P block elements start करें, ठीक है। तो इसका जनरल इंट्रोडक्शंस देख लेते हैं एक बार पी ब्लॉक एलिमेंट्स का। जनरली पी ब्लॉक जो एलिमेंट्स है आपका, इसके अंदर ग्रुप थर्टीन टू एटीन आते हैं। ग्रुप थर्टीन टू एटीन को पी ब्लॉक के अंदर रखा गया है। तो इसमें ग्रुप थर्टीन मीन्स आपकी boron family to group eighteen means noble gases तक जो है आपके पी ब्लॉक के अंदर। तो आपने जो है group thirteen boron family, group fourteen carbon family, ये जो है हम ऑलरेडी प्लस वन के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। ये चीज़ें जो आप प्लस वन क्लास में डिस्कस कर चुके हैं, क्लास प्लस वन में डिस्कस हो चुकी है। अब इसके बाद जो है हमें प्लस टू क्लास में आपका group fifteen nitrogen family, group sixteen oxygen family, group seventeen halogen family and group eighteen noble gases, ये यहाँ पर डिस्कस करना है। आपका जो ग्रुप फिफ्टीन है नाइट्रोजन फैमिली, ये सीबीएसई ने जो है आपका लास्ट ईयर आपके सीबीएसई ने सिलेबस से इसको हटा दिया था, लेकिन अब की बार जो न्यू सिलेबस आया उसके अंदर जो नाइट्रोजन फैमिली है उसको फिर से ऐड किया सीबीएसई ने। तो अब जो हमें यहाँ पर आपका ग्रुप फिफ्टीन से नाइट्रोजन फैमिली से स्टार्ट करना है, ठीक है। अगर इसका मार्क्स पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो सीबीएसई के एग्जाम में इसकी एवरेज जो है पी ब्लॉक की फोर टू फाइव मार्क्स है, ठीक है। तो first starts with group fifteen elements means nitrogen family, ठीक है। इसमें फोर पार्ट्स हैं। फर्स्ट है आपका ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स नाइट्रोजन फैमिली से हम स्टार्ट करेंगे। तो देखते हैं इसके अंदर एलिमेंट्स कौन-कौन से एलिमेंट्स अरेंज किए गए हैं आपका जो ग्रुप फिफ्टीन से। फर्स्ट एलिमेंट है आपका नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन में जो नाइट्रोजन फैमिली का फर्स्ट मेंबर क्या है, नाइट्रोजन। एटॉमिक नंबर है इसका सेवन। अगर इसकी नो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस डिस्कस करें हम, नोबल गैसेस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस, तो हीलियम, हीलियम नियरेस्ट इसकी noble gases two S two, two P three. अब इसके बाद जो है सेकंड मेंबर है आपका फॉस्फोरस, ठीक है। एटॉमिक नंबर क्या है फिफ्टीन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस क्या है noble gases neon three S two, three P three. अब इसके बाद जो नेक्स्ट मेंबर है आपका आर्सेनिक। आर्सेनिक एटॉमिक नंबर क्या है thirty three, nearest noble gas argon three D, three D ten, four S two, four P three. अब इसके बाद जो है नेक्स्ट है आपका मेंबर एंटीमनी, एंटीमनी, ठीक है, एस बी से डिनोट करते हैं। एटॉमिक नंबर 51 और इसकी नियरेस्ट नोबल गैसेस जो है krypton four D ten, five S two, five P three. अब इसके बाद जो है लास्ट है बिस्मथ, ठीक है, एटॉमिक नंबर 83, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है nearest noble gas xenon four F fourteen, five D ten, six S two, six P three. तो ये क्या है, general noble gases electronic configuration है, ठीक है। तो लास्ट इलेक्ट्रॉन जो है इसका पी सब सेल्स में और हाफ फील्डेड है पी सब सेल्स, मीन्स क्या है इनकी हाफ फील्डेड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है जो कि क्या है स्टेबल्स है। अब इसके बाद जो है हम डिस्कस करते हैं कि आपका जो पी ब्लॉक एलिमेंट्स है ये नेचर के अंदर पी ब्लॉक एलिमेंट्स की जो नाइट्रोजन फैमिली है ये नेचर के अंदर किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। तो वन बाय वन जो है हम ईच मेंबर डिस्कस करेंगे कि नेचर के अंदर उसकी अकरेंस क्या है, किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। तो फर्स्ट मेंबर है आपका नाइट्रोजन। नाइट्रोजन जो है एक डाइटोमिक गैस की फॉर्म में एग्जिस्ट करता, मींस एन टू की फॉर्म में एग्जिस्ट करता। और जो आपका एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर के अंदर नाइट्रोजन का वॉल्यूम कितना है, 78% जो है एटमॉस्फेयर के अंदर नाइट्रोजन गैस प्रेजेंट है। अब इसके बाद सेकंड नाइट्रोजन जो है अर्थ क्रस्ट के अंदर, अगर अर्थ क्रस्ट के अंदर बाई मास जो है नाइट्रोजन की बाई मास यदि हम रेशो चेक करें तो ये क्या है, thirty third, thirty third most abundant element है जो अर्थ क्रस्ट के अंदर एग्जिस्ट करता है। तो बाई मास जो है आपका नाइट्रोजन क्या है, thirty third most abundant elements है जो अर्थ क्रस्ट के अंदर एग्जिस्ट करता। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट है nitrogen is the essential constituents of protein, amino acid and nucleic acid which regulate the growth and control the hereditary effects in living being. Nitrogen जो है एक एसेंशियल एलिमेंट के तौर पर प्रोटीन्स के अंदर, आपके अमीनो एसिड के अंदर, आपके न्यूक्लिक एसिड है जो डीएनए आरएनए उसके अंदर प्रेजेंट रहता है और जो क्या है ग्रोथ को रेगुलेट करता है, ठीक है, मीन्स ग्रोथ को बढ़ाता है and control the hereditary effect in living beings, और जो हेरिडिटरी इफेक्ट है लिविंग बींग्स के अंदर उसको कंट्रोल करता है। अब इसके बाद सेकंड एलिमेंट है वो आपका फॉस्फोरस, क्या है वो इलेवेंथ मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है जो अर्थ क्रस्ट के अंदर बाई मास क्या है एग्जिस्ट करता है। ये याद रखना, आपको पूछा जा सकता है कई बार कि बाई मास जो है नाइट्रोजन कौन सा एलिमेंट है थर्टी थर्ड, और फॉस्फोरस कौन सा एलिमेंट आपका इलेवेंथ मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है। अब जो फॉस्फोरस है यहाँ पर वो मिनरल्स की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है नेचर के अंदर। तो इसके मिनरल्स फर्स्ट आपका फ्लोरो एपेटाइट, क्या है फर्स्ट मिनरल्स क्या है fluoro apatite, C A three P O four twice C A F two, ठीक है। अब इसके बाद सेकंड है chloro apatite, C A three P O four twice C A C L two. इसमें मीन्स इसमें फ्लोरो था फ्लोरीन आ जाएगा, इसमें क्लोरो है तो क्लोरीन। अब hydroxy apatite C A three P O four twice C A O H twice means calcium hydroxide. ये क्या है, कुछ मिनरल्स है फॉस्फोरस के। अब इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, phosphorus is the essential constituents of animal and plants matter. ठीक है, एनिमल्स और प्लांट्स के लिए भी जो है फॉस्फोरस एसेंशियल एलिमेंट्स है। It is also present in bones as well as in living beings. Living beings में और ये बोन्स में प्रेजेंट रहता। अब about 60% of bones and teeth are fluoroapatite. जो मिनरल्स है आपका फॉस्फोरस का 60% जो आपकी बॉडी की बोन्स है और टीथ है, ठीक है, वो फ्लोरोएपेटाइट्स प्रेजेंट रहता है। Phosphoproteins are present in milk and egg. जो फॉस्फोप्रोटीन्स है वो आपका मिल्क और एग के अंदर भी पाया जाता है। It also occur in nucleic acid means DNA RNA. Phosphorus जो है ऑलवेज आपका न्यूक्लिक एसिड में भी प्रेजेंट रहता है, डीएनए और आरएनए के अंदर, which control the hereditary effect in human being. जो ह्यूमन बीइंग के अंदर हम पहले भी डिस्कस किया था, आपका हेरिडिटरी इफेक्ट को कंट्रोल करता है। ये तो थे आपके नाइट्रोजन फॉस्फोरस। अब इसके बाद जो नेक्स्ट एलिमेंट है आपके आर्सेनिक है, एंटीमनी है, बिस्मथ है, आर नॉट वेरी अबेंडेंट। ये क्या है आपका नेचर के अंदर मींस अर्थ क्रस्ट के अंदर ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट नहीं होती। ये जनरली सल्फाइड्स की फॉर्म में प्रेजेंट रहते हैं, जैसे आपका arsenopyrites F E A S S means iron arsenic, ये क्या है सल्फाइड, आर्सनोपायराइट। नेक्स्ट है stibnite S B two S three stibnite. फिर है बिस्मथ ग्लांस, ये क्या है बिस्मिथ, आपका जो बिस्मथ, बिस्मथ हमने मेटल पढ़ा था अभी नाइट्रोजन फैमिली का मेंबर, उसका क्या है sulphide B I S two S three. ये क्या है इसके सल्फाइड। जनरली ये तीनों एलिमेंट्स जो है अर्थ क्रस्ट के अंदर इनका अमाउंट ज्यादा नहीं है, सल्फाइड की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। ये था जनरली कि अर्थ क्रस्ट के अंदर नाइट्रोजन फैमिली के मेंबर किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। अब नेक्स्ट जो है हमें इसके बाद स्टडी करनी है इनकी एटॉमिक और फिजिकल प्रॉपर्टीज। एटॉमिक और फिजिकल प्रॉपर्टी हम वन बाय वन स्टडी करेंगे नाइट्रोजन फैमिली की। तो फर्स्ट एटॉमिक प्रॉपर्टीज है एटॉमिक एंड आयनिक रेडियाई। ठीक है, तो the atomic and ionic radii of the element of the nitrogen family are smaller than the corresponding carbon family. ठीक है, तो जो आपकी एटॉमिक और आयनिक रेडियाई है नाइट्रोजन फैमिली की, उसका यदि कार्बन फैमिली से हम कंपैरिजन करें तो वो क्या है, स्मॉलर होती है। इसका रीजन क्या है, जो आपकी नाइट्रोजन फैमिली है ग्रुप 14 से जब हम ग्रुप 15 की तरफ जाते हैं तो आपका न्यूक्लियर चार्ज क्या है, बढ़ता है। न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होने से जो आपकी फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन है न्यूक्लियस और वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन के बीच में वो क्या हो जाएँगी, इंक्रीज हो जाएँगी, ठीक है। इंक्रीज हो जाएँगी तो आपकी एटॉमिक और आयनिक रेडियाई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। इट मीन्स ग्रुप 15 की एटॉमिक और ionic radii as comparison to group 14 carbon family क्या होती है, स्मॉल। अब on moving down the group, the covalent and ionic radii increases with increase in atomic number. जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप जाते हैं तो हमें पता है atomic number means atomic size बढ़ता, नंबर ऑफ सेल्स बढ़ते हैं, नंबर ऑफ सेल्स बढ़ेंगे तो आपकी एटॉमिक और आयनिक रेडियाई क्या होगी, डिक्रीज होगी। मीन्स क्या है, वहां पर न्यूक्लियर, न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट सेल के बीच में जो इलेक्ट्रॉन है उसमें फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शंस क्या हो जाएँगी, वीक हो जाएँगी, ठीक है। तो there is considerable increase in covalent radius from nitrogen to phosphorus, ठीक है। However from arsenic to bismuth only a small increase is observed. देखो ये चीज यहाँ पर ध्यान से समझना, नाइट्रोजन से यदि हम फास्फोरस की तरफ जाते हैं तो क्या है, सडनली इंक्रीज होता है कोवेलेंट रेडियस में, बट आर्सेनिक से बिस्मथ की तरफ जाएँगे तो वो इंक्रीज क्या हो जाता है, स्मॉल हो जाता है। हमें पता है डाउन द ग्रुप जाते हैं तो क्या एटॉमिक साइज रेगुलरली इंक्रीज होगा, मींस नंबर ऑफ सेल बढ़ेंगे। लेकिन ये कह रहा है कि नाइट्रोजन से फास्फोरस की तरफ जाते हैं तो क्या है, सडनली इंक्रीज होता है। इसका रीजन क्या है, नाइट्रोजन और जो फास्फोरस है इसके अंदर आपके एस जो इनर सबसेल है एस और पी, उसकी शील्डिंग क्या होती है, स्ट्रोंग होती है। शील्डिंग स्ट्रोंग होने की वजह से क्या है, उसका आपका न्यूक्लियर चार्ज मीन्स क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, और उससे क्या है आपकी कोवेलेंट रेडियस क्या हो जाएगी, suddenly increase. But arsenic to bismuth तक हम जाएँगे तो इसके अंदर आपके क्या आ जाएँगे, डी ऑर्बिटल्स आ जाएगा, जिसकी डी और एफ, जिसकी शील्डिंग क्या हो जाएगी, पुअर हो जाएगी। शील्डिंग पुअर होने की वजह से क्या हो जाएगा, आपका इंक्रीज जो है स्मॉल रहेगा। अब इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम आयनाइजेशन एंथैल्पी, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है आपकी आयनाइजेशन एंथैल्पी। तो सबसे पहले आयनाइजेशन एंथैल्पी होती क्या है, किसी भी न्यूट्रल एटम जो गैसीय स्टेट में प्रेजेंट है उसके आउटर मोस्ट सेल या वैलेंस सेल से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जितने मिनिमम अमाउंट में हमें एनर्जी चाहिएगी वो क्या होती है आपकी ionization enthalpy. Second atomic properties is ionization enthalpy. तो the ionization enthalpy of group 15 elements are much higher than those of the corresponding group 14 elements. ये कह रहे हैं कि जो आपकी ग्रुप 15 मींस नाइट्रोजन फैमिली की ionization enthalpy as comparison to carbon family क्या होती है, बहुत ज़्यादा हाई होती है। इसके दो रीजन है मेनली, एक तो क्या है इफेक्टिव सॉरी न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है रेगुलरली जब ग्रुप 14 से 15 की तरफ जाएँगे। दूसरा क्या है, अभी हमने डिस्कस किया था जो नाइट्रोजन फैमिली है इसकी वैलेंस सेल में मींस पी सेल के अंदर क्या है, three electrons present outermost shell में, मींस क्या है वो पी ऑर्बिटल्स क्या है वहाँ पर हाफ फील्डेड है, और हम आ, हमें पता हाफ फील्डेड जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होता है वो क्या होता है, स्टेबल होता है। मींस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है नाइट्रोजन फैमिली की वो क्या है, स्टेबल है। मींस एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी होने की वजह से उस इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए क्या हमें ज्यादा अमाउंट में एनर्जी चाहिए, इसी वजह से आयनाइजेशन एंथैल्पी ग्रुप 15 की as comparison to carbon family क्या है बहुत ज्यादा हाई होती है। अब down the group the ionization enthalpy decreases regularly, जैसे जैसे हम डाउन the group जाएँगे तो आयनाइजेशन एंथैल्पी रेगुलरली डिक्रीज होगी, क्योंकि down the group atomic size बढ़ेगा, न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ेगा, बट एटॉमिक साइज में इंक्रीज होने की वजह से जो आपका इलेक्ट्रॉन्स है और न्यूक्लियस के बीच में फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शंस क्या हो जाएगी, वैलेंस सेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वीक हो जाएगी, जिससे हम इजीली इलेक्ट्रॉन क्या है निकाल सकते हैं। तो उसके लिए हमें एनर्जी का अमाउंट कम चाहिए, इसलिए डाउन the group जाएँगे, साइज बढ़ने से आयनाइजेशन एंथैल्पी रेगुलरली क्या होगी, डिक्रीज होगी। अब क्या है सक्सेसिव आयनाइजेशन एंथैल्पी का ट्रेंड देख लेते हैं। सक्सेसिव आयनाइजेशन एंथैल्पी से मीनिंग क्या आपकी, first ionization enthalpy, second ionization enthalpy, third ionization enthalpy. First means first shell से, सॉरी आउटर मोस्ट सेल से फर्स्ट इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए वो आपकी फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी, फिर सेकंड इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जितनी चाहिए सेकंड आयनाइजेशन एंथैल्पी, और थर्ड इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए उसको क्या बोलते हैं, थर्ड आयनाइजेशन एंथैल्पी। यही आपकी क्या है, सक्सेसिव आयनाइजेशन एंथैल्पीज कहलाती। तो हमें पता है एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम एनर्जी चाहिए कि दो इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए और ज्यादा, और तीन इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिएगी, इसलिए थर्ड आयनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू ऑलवेज क्या होती है, हाई होती है। अब थर्ड प्रॉपर्टीज आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है आपकी, tendency to attract the share pair of electrons, electron को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की पावर। तो ग्रुप 15 जो एलिमेंट है are more electronegative than the group 14 elements. जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है आपकी ग्रुप 15 की नाइट्रोजन फैमिली की वो भी बहुत ज़्यादा हाई होती है as comparison to group 14 elements. इसका रीजन क्या है आपका, एक तो आपका जो ग्रुप 15 14 से 15 की तरफ जाएँगे वही आपका न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होगा। दूसरा जो ग्रुप 15 है उसको noble gas, nearest noble gas attain करने के लिए क्या है, कम इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, इसलिए इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी as comparison to carbon family. अब electronegativity of group 15 element shows a gradual decrease on moving down the group. तो जैसे जैसे डाउन the group जाएँगे तो आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। इसका रीजन क्या है, डाउन the group जाएँगे तो नंबर ऑफ सेल्स बढ़ेंगे, मीन्स आपका क्या है, नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होंगे, मीन्स आपका एटॉमिक साइज इंक्रीज होगा। एटॉमिक साइज इंक्रीज होने से आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो जाएगी, डाउन the group decrease हो जाएगी। ठीक है, तो ये थी आपकी तीन एटॉमिक प्रॉपर्टीज। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट है हमें इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो है ग्रुप 15 की वो डिस्कस करते हैं। फर्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टीज आपकी मेटालिक करेक्टर। ठीक है, the element of group 15 are less metallic than those of. तो मेटालिक करेक्टर जब हम डिस्कस करते हैं तो नाइट्रोजन फैमिली के जो मेंबर है as compare as comparison to carbon family क्या है, लेस मेटालिक। तो इसके दो रीजन हैं, एक तो ग्रुप 14 से 15 की तरफ जाएँगे तो आपका न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होगा। दूसरा रीजन है आपका ग्रुप 15 मीन्स जो नाइट्रोजन फैमिली के मेंबर्स है वो क्या है, उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, ज़्यादा हाई होती है as comparison to group 14। But जब हम डाउन the group जाते हैं तो मेटालिक करेक्टर क्या है, रेगुलरली इंक्रीज होता है। इसका रीजन क्या है, डाउन the group जब हम जाएँगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, आपकी डिक्रीज होगी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होगी मींस वैलेंस सेल से हम इजीली इलेक्ट्रॉन्स क्या है निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं तो मींस क्या है, इजीली वो क्या है मेटालिक करेक्टर शो करेगा। तो जो आपके नाइट्रोजन फैमिली के फर्स्ट टू मेंबर हैं नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस, वो क्या है नॉन मेटल्स हैं, नॉन मेटल्स की कैटेगरी में काउंट होते हैं। और आर्सेनिक्स जो एंटीमनी है वो क्या आपके मेटलॉइड्स है, और लास्ट जो आपका बिस्मथ वो क्या है कि टिपिकल मेटल्स है। तो मेटालिक करेक्टर क्या होगा, down the group always increase होगा। अब इसके बाद सेकंड जो है फिजिकल प्रॉपर्टीज है वो आपकी मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट। तो the melting and boiling point of group 15 element first increases from nitrogen to arsenic and then decreases to antimony and bismuth. तो जब हम मेल्टिंग पॉइंट का डिस्कस करते हैं तो ग्रुप 15 नाइट्रोजन फैमिली के नाइट जो आपका नाइट्रोजन फैमिली में नाइट्रोजन से आर्सेनिक तक जाते हैं तो मेल्टिंग पॉइंट आपका इंक्रीज होगा। क्यों? क्योंकि आपका एटॉमिक साइज क्या होगा, इंक्रीज होगा। लेकिन सडनली एंटीमनी से बिस्मथ की तरफ जाएँगे तो वहाँ पर आपका मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। इसका रीजन क्या है, इनर्ट पेयर इफेक्ट है। जो आपका एंटीमनी और बिस्मथ है ये आपके थ्री कोवलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशंस करते हैं। ये पाँच कोवलेंट बॉन्ड नहीं बनाते। क्या है इसलिए इनके अंदर क्या आ जाएगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट आ जाएगा। इनर्ट पेयर इफेक्ट आने की वजह से क्या हो जाएगा, एंटीमनी और बिस्मथ का आपका मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाएगा। समझे ना ये कॉन्सेप्ट। अब इसके बाद है द बॉइलिंग पॉइंट क्या रेगुलर इंक्रीज होगा जब हम नाइट्रोजन से बिस्मथ की तरफ जाएँगे। मीन्स क्या साइज बढ़ेगा, नाइट्रोजन से बिस्मथ की तरफ जाएँगे तो आपका जो है बॉइलिंग पॉइंट रेगुलर इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद थर्ड फिजिकल प्रॉपर्टी हम डिस्कस करते हैं वो डेंसिटी। डेंसिटी क्या होती है आपकी mass per unit volume. Means क्या है, जैसे जैसे डाउन द ग्रुप जाएँगे तो मास बढ़ेगा, मास पे डायरेक्टली डिपेंड करेगी, मीन्स साइज बढ़ेगा तो डेंसिटी भी नाइट्रोजन से बिस्मथ की तरफ जाते हैं तो रेगुलर क्या आता है उसके अंदर इंक्रीज आता। अब जो आपकी नेक्स्ट है फिजिकल प्रॉपर्टी वो है एलोट्रोपी। ठीक है, तो एलोट्रोपी मीन्स एलोट्रोप्स की फॉर्मेशन होना। तो जो आपका नाइट्रोजन और बिस्मथ को छोड़ करके बाकी सारे के सारे जो एलिमेंट्स है नाइट्रोजन फैमिली के वो क्या है, एलोट्रोपी एग्जिस्ट करते हैं। जो आपका नाइट्रोजन सॉरी फॉस्फोरस है वो थ्री एलोट्रोप्स की फॉर्मेशंस करता है। उसके एलोट्रोप्स हैं white, red and black phosphorus. ठीक है, ये आगे चल के हम इस चैप्टर में डिस्कस भी करेंगे, इंपॉर्टेंट है white, red and black phosphorus. Allotropes हैं जो फॉस्फोरस के, यहाँ से क्वेश्चन आता है आपके तीनों एलोट्रोप से पूछा जाता है। ठीक है, अब इसके बाद arsenic and antimony exist in two allotropic form. Antimony और आर्सेनिक भी जो है दो एलोट्रोप्स की फॉर्मेशंस करते हैं, वो कौन कौन से हैं, yellow and grey iso sorry yellow and grey allotropes. ठीक है, तो ये थी फिजिकल प्रॉपर्टी। अब इसके बाद है आपकी केमिकल प्रॉपर्टी, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। थैंक्स।